नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel the great Indian coin collection में।
दोस्तों, आज हम जो बात करने वाले हैं कुछ अच्छे सिक्कों के बारे में, डाई वैरायटी और म्यूल coin के बारे में भी बात करेंगे, क्योंकि नॉर्मल आपके पास में कोई coin आता होगा तो आप पहचान नहीं पाते हैं, तो मैं वो आपको बताऊंगा जिससे कि आप अपने coin को सस्ते में ना बेच दें। तो वो सारी चीज़ें आप जानेंगे हमारे इसी वीडियो में आगे, जो क्या है उसकी डिटेल्स पूरी। उससे पहले आप चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब, साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे जो हमारे आने वाले वीडियो होंगे उनका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकेगा। तो चलिए देर नहीं करते, शुरू करते हैं अपना आज का वीडियो। तो जैसा आप सामने देख पा रहे होंगे, हमने इस पे तीन coin रखे हुए हैं। तीनों coin जो है वो जगत गुरु श्री नारायण गुरुदेव जी के coin हैं। ये आप पहला coin जो देख पा रहे हैं ये कॉपर वाला coin है, कॉपर निकल में मेटल के साथ में। दूसरा ये भी कॉपर निकल मेटल के coin है और तीसरा है फेरेटिक स्टेनलेस स्टील वाला coin आप देख पा रहे हैं। तो मैं इसमें आप लोगों को बताऊंगा कि कॉपर निकल के जो coin हैं वो नॉर्मल coin जो होते हैं कॉपर निकल के आम चलन में आए हुए सर्कुलेशन वाले, उनकी क्या कीमत है, साथ में साथ ही फेरेटिक स्टेनलेस वाले आम चलन में आए सिक्के की क्या कीमत है, और कॉपर निकल में एक तरीके का म्यूल coin आया हुआ है, कॉपर निकल का एक म्यूल coin आया हो उसकी क्या कीमत है, साथ ही साथ फेरेटिक स्टेनलेस स्टील में over side, reverse side and both side mule coin आते हैं। मैं वो सारी जानकारी आपको दूंगा और वो किनकी कीमत क्या है वो भी जानेंगे। तो आप पूरा वीडियो लास्ट तक देखते रहेंगे, जिससे आप देखेंगे पूरा वीडियो तो आपकी जानकारी कोई मिस नहीं होने पाएगी। तो पहले हम बात कर लेते हैं कॉपर निकल के इस सिक्के के बारे में। तो ये सिक्का मैं थोड़ा सा करीब ले आता हूँ, इसमें देखेंगे तो आपको मैं दिखा देता हूँ, ये dot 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 आपको चारों तरफ दिखाई देगा। जगत गुरु श्री नारायण गुरुदेव हिंदी और इंग्लिश में लिखाई दिखा हुआ दिखाई इसमें देता है। बात करें अभी इधर ओवर साइड में जाएंगे तो ओवर साइड में भी आपको देखेंगे तो ये अशोक स्तंभ और बाकी ये डॉट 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 पूरा गोलाई में चारों तरफ से बना हुआ दिखता है। सत्यमेव जयते उसी के नीचे अगर आप देखेंगे लिखा हुआ दिखाई देता है, भारत रुपए हिंदी में तथा इंडिया रुपीस इंग्लिश में लिखा हुआ नज़र आता है। ये है एक कॉपर निकल का coin जो जगत गुरु श्री नारायण गुरुदेव वाला coin है, जो आम चलन में आया हुआ सिक्का है। बताएंगे हम इसकी कीमत, बट इससे पहले हम आपको दिखा देते हैं इसी का म्यूल coin. आपने वो देखा, अब ये म्यूल coin है। म्यूल coin देखेंगे तो वो भी आप देखेंगे तो dot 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 गोलाई में लिखा हुआ दिखता है। जय गुरुदेव जगत गुरु श्री नारायण गुरुदेव, वैसे ही हिंदी और इंग्लिश में लिखा दिखाई देता है। बट इसका जब ओवर साइड आप देखेंगे तो ओवर साइड में आपको डिफरेंस दिखाई देगा। ओवर साइड में उसमें यहाँ पे डॉट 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 बने हुए थे और इसमें आप देखेंगे तो डॉट नहीं है, ये रिम जो बना हुआ है, हाँ देख पा रहे होंगे इसमें सेमी सर्कल्स जो हैं ये ये बने हुए हैं। तो ये सेमी सर्कल ये इसको म्यूल coin बना देते हैं। मैं वो वाला coin भी साथ में ले लूँ तो आपको समझ में आ जाएगा।
देख पा रहे होंगे आप, तो इसमें देख रहे होंगे डॉट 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 नज़र आ रहा है और इसमें ये सेमी सर्कल नज़र आ रहा है। ये नॉर्मल coin है और ये एक म्यूल coin है। तो जो मैंने डिटेल बताई आपने देखी है सेमी सर्कल वाली, ये इसको एक कीमती सिक्का बना देती है इस वाले म्यूल coin को। इसकी कीमत भी मैं अभी आपको बताऊंगा। अब मैं आ, समझ रहा हूं कि आप म्यूल coin और नॉर्मल coin जो मैंने आपको दिखाया उसमें दोनों में आप डिफरेंस कर पा रहे होंगे कि ये ओवर साइड से दोनों में डिफरेंस होता है। मैं दोनों coin सामने रखे हूँ, आप देख रहे होंगे दोनों में ओवर साइड से अगर आप देखेंगे तो आपको डिफरेंस पता चल जाएगा और दोनों की कीमतों में ज़मीन आसमान का अंतर है। बात कर लें, मैं पहले इस नॉर्मल coin की कीमत की बात करूं तो नॉर्मल coin की कीमत जो है ये fine condition to UNC condition vary करती है। फाइन कंडीशन में जो ये सिक्का है वो आपको लगभग 100 से 120, 130 रुपये, 140 रुपये तक लोग सेल करते हैं और मिल जाता है। वहीं अगर आप ये सिक्का आप एक्स्ट्रा फाइन या वेरी फाइन कंडीशन का होगा तो आपको लगभग 250-300 रुपये की कीमत में मिलेगा और यूएनसी कंडीशन में इस एक सिक्के की कीमत लगभग 800 और 1000 रुपये तक चली जाती है। 800, 1000, 1200 रुपये तक लोग एक बीयूएनसी कंडीशन का जो आम चलन में कॉपर निकल का सिक्का चल रहा उसको सेल करते हैं और लोग परचेज भी करते हैं। अब हम म्यूल coin के सिक्के की कीमत की बात कर लेते हैं। अगर आपके पास में ये वाला जगत गुरु श्री नारायण गुरुदेव वाला ये coin म्यूल coin आपके पास में है तो आपको उसके फाइन कंडीशन का एक सिक्का अगर आप लेना चाहेंगे या बेचना चाहें तो फाइन कंडीशन का सिक्का जो है वो भी आपका आसानी से लगभग पाँच से छः हज़ार रुपये, कम से कम छः हज़ार रुपये का बिकेगा। वेरी फाइन कंडीशन और एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में अगर आप लेना चाहेंगे तो लगभग आठ नौ हज़ार रुपये या दस हज़ार रुपये तक की इसकी कीमतें चली जाती हैं। वहीं यूएनसी कंडीशन का एक सिक्का अगर आप लेना चाहेंगे तो लगभग आपको इसके लिए खर्चा करने पड़ेंगे पंद्रह से अट्ठारह हज़ार रुपये। पंद्रह से अट्ठारह हज़ार रुपये खर्चा करने पड़ते हैं यूएनसी कंडीशन के एक जगत गुरु श्री नारायण गुरुदेव वाले म्यूल coin को खरीदने के लिए, जो कॉपर निकल मेटल का coin हो। बात कर लेते हैं अब हम स्टेनलेस स्टील वाले coin की, जगत गुरु श्री नारायण गुरुदेव का। ये जो coin आप देख रहे हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये coin जो आप देख पा रहे हैं सामने, जगत गुरु श्री नारायण गुरुदेव वाला ये coin भी है। ये फेरेटिक स्टेनलेस स्टील का coin है, ये फेरेटिक स्टेनलेस स्टील में बना हुआ coin है। बात करें हम जगत गुरु श्री नारायण गुरुदेव वाले फेरेटिक स्टेनलेस स्टील के coin के साथ साथ में इसमें ओवर साइड में भी म्यूल coin आता है और रिवर्स साइड में भी म्यूल coin आता है। जो रिवर्स ओवर साइड में जो है वो कॉपर निकल का डाई यूज़ किया गया, बट रिवर्स साइड जो है वो नॉर्मल ऐसी ये डाई, ये तो नॉर्मल coin है, रिवर्स साइड में ये डाई डाई जो है वो कॉपर निकल का इस तरीके का चेहरा आपको ये चेहरा दिखाई देगा। वहाँ पे ये चेहरा देख लेंगे तो आपको डिफरेंस पता चल जाएगा।
दोनों के चेहरे में आपको डिफरेंस पता चल रहा होगा देख करके, इसका नाक और कैसा मुंह बना हुआ साफ नज़र आ रहा। तो जो ये कॉपर निकल वाला है, ये डाई जो है रिवर्स साइड में यूज़ हो गई, तो वो इसको बना देता है स्टेनलेस स्टील वाले coin को म्यूल coin. और अगर रिवर्स साइड में के साथ साथ ओवर साइड में भी इसकी डाई यूज़ हो जाए, कॉपर निकल वाले coin की डाई रिवर्स साइड में तो यूज़ ही हो, साथ ही साथ ओवर साइड में भी यूज़ हो जाए, तो ये इसको बोथ साइड म्यूल coin बना देता है। और साथ में एक coin इसमें स्टेनलेस स्टील में आता है, जिसमें आपको जो रिवर्स है वो तो ऐसा ही दिखाई देगा, बट ओवर्स में ये डाई यूज़ हो गई है जो कॉपर निकल वाले coin की, तो वो इसको ओवर साइड से म्यूल बना देता है। अब मैं आपको ओवर साइड वाले म्यूल coin, रिवर्स साइड वाले म्यूल coin और जो कि बोथ साइड से म्यूल coin होता है, उनकी सबकी कीमतें आपको मैं बता देता हूँ। तो जो, जो बोथ साइड से म्यूल coin है, बोथ साइड से जो म्यूल coin रहता है, पहले मैं उसकी कीमतों की बात कर लेता हूँ। बोथ साइड से म्यूल coin वाला कीमत जो रखता है वो लगभग साढ़े तीन सौ से लेकर के छः सौ रुपये अलग-अलग कंडीशन के हिसाब से coin होता है। वहीं जो ओवर साइड का म्यूल coin है वो लगभग ढाई सौ तीन सौ रुपये की कीमत में बिकता है। बात करें यूएनसी कंडीशन की, मैं बात कर रहा हूँ ढाई तीन सौ रुपये में। और अगर रिवर्स साइड से म्यूल coin है, रिवर्स साइड वाला म्यूल coin थोड़ा सा कीमती रहता है। रिवर्स साइड वाले म्यूल coin को अगर आप लेना चाहेंगे तो यूएनसी कंडीशन के लिए तो अच्छे खासे पैसे खर्चा करने पड़ेंगे। फाइन कंडीशन में भी वो सिक्का दो तीन सौ रुपये में बिक जाता है, वहीं यूएनसी कंडीशन का वो सिक्का आठ सौ रुपये तक की कीमत में चला जाता है। तो ये आपने जाना जगत गुरु श्री नारायण गुरुदेव के कितने तरीके के coin आए। मैंने पहले बताया आपको ये कि कॉमन coin जो सर्कुलेशन में आता है कॉपर निकल वाला, उसके बारे में बताया, उसके प्राइस बताए। फिर मैंने एक दूसरे coin जो कॉपर निकल का ही म्यूल coin है, इसके बारे में आपको बताया। तीसरा coin मैंने बताया आपको स्टेनलेस स्टील का कॉमन coin जो नॉर्मल कंडीशन में होता है। फिर चौथा coin है ओवर साइड से फेरेटिक स्टेनलेस स्टील में म्यूल coin. छठा coin मैंने आपको बताया जो पांचवा coin हो गया रिवर्स साइड से, और छठा हो गया बोथ साइड से mule coin ferritic stainless steel में। तो फेरेटिक स्टेनलेस स्टील में चार तरीके के coin आते हैं और कॉपर निकल में दो तरीके के coin. कॉपर निकल में एक सामान्य, एक म्यूल coin, और फेरेटिक स्टेनलेस स्टील में तीन म्यूल coin और एक सामान्य coin आता है। तो आपने जाना jagatgurusreenarayanagurudevके सभी तरीके के सिक्के के बारे में। कैसी लगी दी गई जानकारी आपको, आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, शेयर करिएगा, और इसी जानकारी आप अपने मा-, हमारे माध्यम से अपने को पाना चाहते हैं, अपने वीडियो के माध्यम से पाना चाहते हैं, तो आप हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दें, जिससे हमारे जो आने वाले वीडियो होंगे उनका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकेगा।